गुड मॉनिंग मेरे पैरे दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग उम्मिद करता हूं बहुत अच्छे होंगे आप लोगों के चैनल की प्रॉब्लम यह है मैं आपको यहां पर कुछ दिखाना चाहूंगा मैंने अभी सुबह सुबह जब उठता हूं तो गाने और भजन सुनता र स्री राम भक्ती का गाना डालते हैं बहुत अच्छा काम करें सनातन का प्रचार करें इससे अच्छी बात कुछ हो नहीं सकती है लेकिन दिक्कत की बात यह है कि अगर यह पैसे के परपच के लिए वीडियो बनाते हैं तो इनका वीडियो बनाना एकदम बेकार है कोई कैसे करते हैं उसका solution क्या है आज की इस वीडियो में मैं आपको explain करके बता दूंगा और आपका चैनल बहुत लोगब आते हैं और रोते हैं कहते हैं भी आहाल आएंब किसी तरीके से मुझे बचा लीजे भी आ मैं मेरा चैनल 50 दिन के अंदर मोनटाइज नहीं नहीं तो मेरे पैसे नहीं आएंगे जैसे मेरे सामने हिए लड़का कड़ा हुआ आया हुआ है और यह परिसान रहता है कहता है मेरा 50 डॉलर 50 दिन के अंदर कंप्लीट करा दोगे मेरे 700 डॉलर बच जाएंगे 50 दिन के अंदर complete करा 200 डॉलर बच जाएंगे बड़ा बड़ा कष्ट होता है ऐसे वीडियो देखकर लोगों के वो क्या करते हैं? वो वीडियो कैसे बना देते हैं? ऐसी चीजे क्यों बना देते हैं? क्या हो लॉजिक होता है? मैं आपको बता रहा हूँ वो क्या करते हैं? बहुत सारे क्रेटर हैं यूटूबर हैं जो यूटूबर वीडियो आते हैं दालते हैं कहते हैं कि इस टाइप की वीडियो बनाओ महिने के लाखों कमाओ ऐसे बहुत सारे क्रेटर बताते हैं आपने देखा भी होगा और वो दिखाते भी हैं YouTube पर channel भी दिखाएंगे कि ये देख लो monetize है, जो channel monetize होता है, मैं आपको बता दू, 100 में 2-4 ही channel ऐसे हैं, जो monetize होते हैं, और 98 channel monetize नहीं होते हैं, reused की वज़ा से, AI की video monetize होती है, मैंने खुद video बना कर बताया हुआ है, उसकी कोई tension नहीं, लेकिन AI में आपका uniqueness होना चाहिए आपकी अपनी identity होनी चाहिए, तब आपका channel monetize होगा चाहिए, वो जितना अच्छा content बनाएं या ना बनाएं, और आपको बता दू, reused content किस video में आपके आया है, ये बता देता हूँ, reused content आपके सबसे जादा most popular video के अंदर जादातर होता है, 90% chance होता है, आपके most popular video के अंद reused content हो, अब reused content क्यों होगा उसका region में बताता हूँ, reused content हो सकता है, आपके वीडियो पर, उसी वीडियो पर copyright claim आया हो, हो सकता है कि आपने जो सबसे जादा most popular video हो, वो आपने किसी दूसरे का copy किया हो, ये भी हो सकता है कि आपने copy ना किया हो, उसके बाद भी reused आ गया है, तो copy ना किया हो उसके बाद reuse जब आ जाता है तब क्या करना चाहिए तब आपको अपने sort बीडियो के segment में जाना चाहिए sort बीडियो के section में जब आप जाओगे और sort वाली बीडियो को देखोगे तब आपको realize होगा कि यहाँ पर तो copy करके paste कर दिया गया है YouTube की guideline है कि copy paste करके अगर direct upload कर दोगे YouTube पर कोई भी वीडियो कभी भी monetize नहीं हो सकती चाहे जितनी मेंनत कर लो तो I would like to request मेरे dear friend जितने भी मित्र हो जितने भी दोस्तो सभी लोगों से request है इस type से काम करना बंद कर दूँ और आपकी मेहनत सारी के सारी धरी रहे जाएगी बेकार हो जाएगी कोई फाइदा नहीं होगा क्योंकि मैं तो आपको वीडियो बना बना कर डालता रहता हूं आज तक हमने 500 से जादा channel monetize करा हैं आपको पता है नहीं पता है आपके भी ऐसे ही बनेंगे आप भी अगर यूटूब पर काम करना चाते हैं पैसे कमाना चाते हैं यूटूब पर आर्निंग करना चाते हैं यूटूब पर reuse content से बचना चाते हैं यूटूब पर क्या कब कैसे क्या करना चाहिए वो जानना चाते हैं तो आप हमारी membership ले सकत मेरे पास बहुत सारे लोग ऐसे मैसेज करते सर आई वान टू मेंबर्सिप आई वान टू वीडियो कॉल मैं कहता हूं वो के गोड़ बढ़िया है लेकिन जब उनसे मैं पूछता हूं कि आप अपने चैनल पर अपलोड क्या करते हो तब वो कहते हैं सर डीजे का रिमिक्स का अपलोड करता हूं तब मैं उनको बता देता हूं आपको हम मेंबर्सिप नहीं प्रोवाइट करेंगे आपके चैनल पर रियूज कंटेंट आएगा आपका चैनल मोनोटाइज नहीं होगा तो इस वज़ा से आपको हम मेंबर्सिप नहीं प्रोवाइट कर सकते यहां पर यह चेक करने के बाद एक-एक चीजे देखता हूं, उसके बाद रियपलाई करता हूं, उसके बाद मैं बताता हूं, उसके बाद एक-एक चीजे करवाता हूं, कल भी एक चैनल मोनिटाईज हुआ, जो कि सामने आपके स्क्रीन सोट दिख रहा है, और भी बहुत सारे चैनल नहीं होगा इस बात को ध्यान रखना तो आप से अभुट εटी में युटूब दूसरे का कंटेंट बिल्कुल बिल्कुल नहीं डालना है इस बात को ध्यान रखना मैं मिलूंगा आपको कल एक नई वीडियो में तब- तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का बहुत ख्याल रखे, wish you all the very best, thank you very much for joining us.